कक्षा पाँचवीं के वे विद्यार्थी जो Navoday Pravesh preeksha 2022 की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ऑनलाइन तैयारी करवाई जा रही है और इसी कड़ी का ये आज जो अभ्यास प्रश्न है, इसमें हम समझेंगे प्रतिशत, लाभ, हानि से प्रश्न। इसमें प्रतिशत परसेंटेज का भी इसमें रिवीजन हो जाएगा आपका, और लाभ और हानि से जो प्रश्न बनते हैं उनका भी रिवीजन हो जाएगा। तो ध्यान से इस प्रश्न को समझिए। क्या बोला गया है? A man sold his cycle for six forty rupees at a loss of twenty percent. What was the cost price of that cycle? आपको बताया है कि जो साइकिल का विक्रय मूल्य है वो छः सौ चालीस रुपये है और इसे हानि के साथ बेचा गया है, बीस प्रतिशत हानि के साथ। What was the cost price of the cycle? तो साइकिल की कीमत क्या होगी? इस प्रश्न को करने से पहले आपको पता होना चाहिए क्रय मूल्य क्या होता है। क्रय मूल्य को हम बोलते हैं कॉस्ट प्राइस। विक्रय मूल्य क्या होता है? विक्रय मूल्य को हम बोलते हैं सेल प्राइस। क्रय मूल्य वह मूल्य जिसमें कोई चीज़ खरीदी जाती है, जिसको कॉस्ट प्राइस बोलते हैं। विक्रय मूल्य वह मूल्य जिसमें कोई चीज़ बेची जाती है, जिसको हम सेल प्राइस बोलते हैं। यदि हम लाभ की बात करें, बच्चों जब आप ये वीडियो देख रहे हों तो साथ के साथ इसको नोट करते रहें, तभी आपके लिए इसका फ़ायदा होगा। तो लाभ की जब हम बात करते हैं तो जो हमारा विक्रय मूल्य है वो ज़्यादा होता है। हमने कम मूल्य पर कोई चीज़ खरीदी और ज़्यादा मूल्य पर उसे बेच दिया तो वो हमें लाभ देगा। लाभ कब होगा? जब हमारा विक्रय मूल्य ज़्यादा होगा और क्रय मूल्य कम होगा। और अगर हानि की हम बात करें तो हानि होगी अगर हमारा क्रय मूल्य ज़्यादा था लेकिन हमने कम रुपए में उसको बेचा, विक्रय मूल्य उसका कम हुआ, तो ये हमारी हानि होगी। हानि होगी क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। प्रतिशत क्या होता है? प्रतिशत की जब हम बात करते हैं तो प्रतिशत होता है सौ में कितनवा हिस्सा, सौ में से कि, कितने हिस्से की हम बात कर रहे हैं। तो जैसे बीस प्रतिशत का मतलब है, बीस प्रतिशत का मतलब है सौ में से बीसवां हिस्सा। तो किसी भी नंबर का जब हम प्रतिशत निकालते हैं, मैं अगर आपको बोलूं कि आपने मान लो बीस अंक का कोई पेपर दिया और आपके अंक आए पाँच, और मैं आपसे पूछूं कि कितने प्रतिशत आपको अंक मिले, तो कितने प्रतिशत अंक मिले? आपने जितने अंक अर्जित किए, कितने अंक अर्जित किए आपने? पाँच। कितने में से अर्जित किए? बीस में से, और गुणा कर देंगे हम सौ के साथ, तो ये होगा आपका प्रतिशत। तो आपने कितने अंक प्रतिशत किए, आ, कितने अंक अर्जित किए? पच्चीस प्रतिशत।
तो प्रतिशत निकालने का ये तरीका है। क्या तरीका है कि जितने जितने किस चीज़ का अंक प्रतिशत निकालना है, जिन, जिस अंक का प्रतिशत निकालना है वो हम ऊपर लिखेंगे, भाग करे, कर देंगे हम, टोटल कितना है हमारे पास, और मल्टीप्लाई कर देंगे सौ के साथ, तो वो हमारा प्रतिशत। अब इस प्रश्न की बात करें तो इसमें हमें क्या करना है, जो सेल प्राइस दिया है हमें इसमें विक्रय मूल्य दिया हुआ है छः सौ चालीस रुपये और बताया है कि हानि हुई है बीस प्रतिशत की। हमें इसका क्रय मूल्य निकालना है। ऐसे प्रश्नों को करने के लिए आपको हर बार मान लेना है, मान लो इसका क्रय मूल्य सौ है, मान लो क्रय मूल्य सौ रुपये। हर बार आप पहला स्टेप यही करेंगे ऐसे प्रश्न को करने के लिए, जिसमें क्या दिया हो हमें, विक्रय मूल्य दिया हुआ हो और लाभ या हानि दी हुई हो, और उसमें मान लेंगे हम, जैसे इसमें हानि है तो हानि है तो उसका जो विक्रय मूल्य होगा, मान लो इसकी कीमत है सौ रुपये, अगर इसकी कीमत सौ रुपये होगी तो सौ रुपये कीमत के साथ इसका विक्रय मूल्य कितना बनेगा, सौ रुपये की कीमत के साथ इसका विक्रय मूल्य बनेगा, जितनी इसकी हानि हुई उसको माइनस कर दो। बीस प्रतिशत की हानि हुई, सौ में बीस, तो सौ में से बीस की हानि हुई तो सौ रुपये हमने इसका मूल्य माना था, तो हानि बीस प्रतिशत की हुई तो इसका विक्रय मूल्य आएगा अस्सी रुपये। अब ये तो होगी बात जब इसका क्र-, इसका क्रय मूल्य सौ रुपये था तो विक्रय मूल्य आ गया हमारा अस्सी। अब जब इसका विक्रय मूल्य छः सौ चालीस जितना दिया हुआ हो उसके साथ इसका हमने क्रय मूल्य निकालना है, तो क्या करेंगे हम, जितना हमने सौ में विक्रय मूल्य निकाला, मूल हमने जो माना सौ रुपये, उसमें जो विक्रय मूल्य आया अस्सी, उसको लिखेंगे हम डिनोमिनेटर में, और जो हमने, जो हमने इसका, अ, मूल्य मानना था सौ रुपये क्रय मूल्य, वो हमने लिखा ऊपर, और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम जितना विक्रय मूल्य हमें दिया हुआ है सिक्स फोर्टी। तो इसको हल करने पर जो आएगा वो हमारा क्रय मूल्य होगा। कितना है इसका क्रय मूल्य, एट हंड्रेड। तो इस व्यक्ति ने आठ सौ रुपये में ये चीज़ खरीदी और बेची छः सौ चालीस में, तो कितनी हानि हुई इनको, बीस प्रतिशत की हानि हुई। तो हर बार इसको फिर से रिवाइज कर लेते हैं जब ऐसे प्रश्न करने हो जिसमें क्या दिया हो, हमें विक्रय मूल्य दिया हो, तो विक्रय मूल्य दिया हुआ हो और साथ में हमें लाभ या हानि दी हो, तो पहला स्टेप है कि हम क्रय मूल्य को मान लेंगे सौ रुपये। क्रय मूल्य को सौ रुपये मानने के बाद हम सौ रुपये पर उसका विक्रय मूल्य निकालेंगे। तो अगर लाभ दिया है तो सौ में उतना प्लस कर देंगे और हानि दी है तो सौ में उतना माइनस कर देंगे, वो आ गया हमारा सौ रुपये पर इसका विक्रय मूल्य।
फिर अगले स्टेप में क्या करेंगे, जो हमारा सौ रुपये पर विक्रय मूल्य आया उसको हम डिनोमिनेटर में लिखेंगे, सौ हम न्यूमिनेटर में लिखेंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे जितना हमें विक्रय मूल्य प्रश्न में दिया हो। सिक्स फोर्टी दिया था इस केस में, मल्टीप्लाई कर दिया, हमारा आंसर आ गया एट हंड्रेड। तो इस तरह के प्रश्न आप ऐसे ही करेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं। इस प्रश्न में हमें बोला है what is the equivalent of six अब ओवर ट्वेंटी। इक्विवेलेंट का मतलब है कि मुझे यहाँ आंसर देखिए प्रतिशत में इसका इक्विवेलेंट इक्विवेलेंट बताना है। तो किसी फ्रैक्शन का इक्विवेलेंट बताने के लिए हमें उसके साथ सौ मल्टीप्लाई कर देना है, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। तो सिक्स ओवर ट्वेंटी को मैं हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो ये आ गया हमारा थर्टी परसेंट। तो किसी भी फ्रैक्शन का परसेंट में, प्रतिशत में, भिन्न को प्रतिशत में जब भी बदलना है तो इसके साथ सौ हम गुणा कर देंगे, सौ को मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये हो गया हमारा दूसरा प्रश्न। तीसरा आ गया हमारे पास कि ये इसको सिंप्लीफाई करना है आपने, ट्वेंटी फोर प्लस ब्रैकेट में ट्वेल्व और नाइन। यहाँ इस प्रश्न में आपसे ये जानना चाहते हैं जो एग्जामिनर हैं, जो आपका टेस्ट ले रहे हैं, आपकी परीक्षा ले रहे हैं, वो ये जानना चाहते हैं कि आपको ये ब्रैकेट का मतलब पता है या नहीं। तो ब्रैकेट का मतलब होता है मल्टीप्लाई। तो जब ट्वेल्व और ये ब्रैकेट के बाहर नाइन लिखा है, इसका मतलब है कि ये है twenty four plus twelve into nine. और साथ में वो क्या चेक करना चाहते हैं, बोर्ड मास का फॉर्मूला, कि क्या आपको पता है कि जब प्लस, मल्टीप्लाई, डिवाइड, माइनस सब एक ही साथ आ, आ, लिखा हो तो उसमें हम प्रायोरिटी देते हैं, सबसे पहले ब्रैकेट को हम रिमूव करते हैं, ब्रैकेट को हल करते हैं, उसके बाद हम उसका अगर डिवीज़न होता है यहाँ पर कहीं तो उस डिवीज़न को हल करते, और उसके बाद हम मल्टीप्लाई को हल करते हैं, और उसके बाद फिर उसको प्लस माइनस करते हैं। तो ये ये गलती कर देते हैं बच्चे कि यहाँ twenty four plus twelve into nine लिखा है, तो कई बार बच्चे क्या कर देते हैं गलती से ट्वेंटी फोर प्लस ट्वेल्व कर देंगे और फिर इंटू नाइन करेंगे। तो यहाँ क्या करना है, हमें सबसे पहले मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई करने के बाद ट्वेंटी फोर ऐड करना है। तो twelve into nine one hundred eight, one hundred eight plus twenty four one thirty two, तो राइट आंसर is one thirty two. तो इस तरह से आज हमने तीन प्रश्न ये नवोदय के जो मॉडल टेस्ट पेपर है उसके हल किए। इसी तरह से आपको रोज़ अभ्यास मिलेगा, तो बने रहिए हमारे चैनल के साथ और इस तरह से अपनी तैयारी को करते रहिए। ठीक है, मिलते हैं अगले सेशन में।